सब्सक्राइब कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों ये सीरीज और बहुत सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं वही सेम नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एचडी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए। दोस्तों अगर आपको gift एके Atiye season 2 का स्पॉइलर फ्री रिव्यू देखना है तो यहाँ पर क्लिक करके उसे आप देख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं उन सारे चीज़ों का यानी कि सारे सवालों का जवाब दूंगा जिसने आपके दिमाग की दही नहीं टट्टी करके रखी है। सो, चलिए झटपट जान लेते हैं कि सीजन वन और सीजन टू में हमने क्या देखा। सीजन वन में हमने Atiye नाम की एक कैरेक्टर को देखा जो कि हमेशा एक पेंटिंग बनाते रहती है, जो कि उन्हें पता चलता है कि Erhan नाम का बंदा जो कि एक आर्कियोलॉजिस्ट है उसे ऐसी ही एक पेंटिंग के जैसे दिखने वाली इमेज मिलती है जो कि गोबिकल टेम्पल के एक गुफा में थी। सीरीज में आगे जाके एक खूसट बुढ़िया हमेशा Atiye को परेशान करते रहती है और Atiye के अजीब फैमिली मेंबर से भी हम मिलते हैं और सरदार नाम के विलन के सारे के सारे प्लान्स भी हम जानते हैं। और ढेर सारे सस्पेंस के बाद हमें पता चलता है कि स्टोरी कुछ नहीं साला बस गोबिकल टेम्पल के अंदर एक गुफा में एक रास्ता है जो कि Atiye को एक दूसरे डायमेंशन में मौजूद दुनिया में ले जाता है। एक ऐसी दुनिया में जहां पर चीजें वैसी नहीं है जैसे थी, जैसे कि Atiye की बहन कांसू जो कि मर चुकी होती है सीजन वन में, वो भी जिंदा होती है इस दुनिया में। और इतना ही नहीं, वो Atiye को पहचानती भी नहीं और अपना नाम कांसू नहीं एलिफ बताती हैं। वैसे सीजन टू ने ये तो क्लियर कर दिया कि Atiye ने जब सीजन वन में गुफा में जाती हैं और जब बाहर निकलती हैं तो वो अपने डायमेंशन में मौजूद धरती पे नहीं होती हैं, वो एक अलग डायमेंशन के अलग धरती पर होती हैं। और इस धरती पर इतना नहीं कि उन्हें कोई नहीं जानता, बल्कि वो इस धरती पर एग्जिस्ट ही नहीं करती। और वो इसलिए एग्जिस्ट नहीं करती क्योंकि इस धरती पर उनके माँ बाप कभी मिले ही नहीं और इसलिए Atiye कभी पैदा ही नहीं हुई। बट वहीं पर दूसरी तरफ हमने सरदार को देखा कि वो Atiye के नाम सुनते से ही Atiye को पहचान जाते हैं। कैसे सरदार को कैसे पता था कि Atiye कौन है? वो इसलिए क्योंकि हम सरदार को एक अननोन एंटिटी से सीजन वन में बात करते हुए देखा था मोबाइल टीवी के थ्रू और इस सीजन में एक टैबलेट के थ्रू। और सरदार ये भी कहते हैं एक सीन में कि उन्होंने उनकी लैंग्वेज तक सीख ली है और उसे वो एक ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। क्लियरली ये ऑर्गेनाइजेशन एक एलियन एंटिटी हो सकती है जो कि अभी तक क्लियर नहीं किया गया। बट हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन ही वो कड़ी है दोनों दुनिया के बीच में जिसकी वजह से सरदार को पता था कि Atiye प्रॉब्लम पैदा कर सकती है उनके प्लान्स के लिए। क्योंकि सीजन टू से ये तो क्लियर हो गया कि ये ऑर्गेनाइजेशन ही कहीं ना कहीं एक रीजन या कारण होती है जिसकी वजह से धरती टू पे, अर्थ टू पे औरतें जो हैं बच्चे पैदा नहीं कर पा रही। और ऑर्गेनाइजेशन ने ये क्यों किया ऐसा? ताकि पॉपुलेशन ना बढ़े, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ना प्रॉब्लम था एंड इसका थैनोस से कोई लेना देना नहीं है। तो प्लीज़ the gift एके Atiye को थैनोस या एवेंजर्स से कनेक्ट मत करना। और कहीं ना कहीं इस ऑर्गेनाइजेशन को ऐसा लगता है कि Atiye ही वो एक कड़ी है जो कि अगेन एक दुनिया से दूसरे दुनिया में जा सकती हैं और ये चीज़ें ऑर्गेनाइजेशन को पता है। सो इसका मतलब ये तो क्लियर है कि ऑर्गेनाइजेशन एक दुनिया में क्या हो रहा है उनको पता है, दूसरे दुनिया में क्या हो रहा है ये भी ऑर्गेनाइजेशन को पता है। तो कहीं ना कहीं उनको डर है क्योंकि Atiye के अंदर कुछ पावर्स है जिसकी वजह से वो एक डायमेंशन के धरती से दूसरे डायमेंशन की धरती पर जा सकती हैं। और इतने नहीं, उनके अंदर ऐसी पावर्स भी हैं कि वो चीज़ों को चेंज कर सकती हैं और ऑर्गेनाइजेशन ये नहीं चाहती। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल है कि हाउ इज दैट पॉसिबल कि Atiye कुछ ऐसा करे जिसकी वजह से धरती टू पर बच्चे पैदा होने स्टार्ट हो जाए। यहाँ पर Erhan आते हैं क्योंकि सीजन वन में हमने Erhan और Atiye को टिंग टोंग करते हुए देखा था और उसके बाद में Atiye धरती टू यानी कि दूसरे डायमेंशन में मौजूद धरती पर चली जाती है और यहाँ उन्हें एहसास होता है कि वो प्रेग्नेंट है। तो किसी भी तरीके से अगर उन्होंने इस चीज को तोड़ दिया, एक चीज जहां पर धरती टू पर औरतें बच्चे पैदा नहीं कर सकती और इन्होंने अगर बच्चा पैदा कर दिया तो एक ट्रेंड टूट जाएगा। जब वो ट्रेंड टूटेगा तो एक्स वाई जेड मिस्टीरियसली शायद बाकी औरतें भी बच्चे पैदा करना चालू कर दे। कैसे ये सारी चीज़ें डिटेल में नहीं बताई गई, बस इतना ज़रूर क्लियरली मैसेज दे दिया गया कि अगर Atiye पैदा कर लिया ना तो धरती टू पर बाकी औरतें भी पैदा कर लेंगे। और इसलिए मैंने कहा था मेरे रिव्यू में कि सीरीज में ढेर सारे प्लॉट होल्स हैं। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थियरी है मेरी कि ऑर्गेनाइजेशन एक कॉमन चीज़ है दोनों धरती के बीच में, Atiye एक कॉमन चीज़ है दोनों धरती के बीच में, और Atiye से जुड़ी जितनी भी औरतें हैं यानी कि उनकी नानी, माँ, उनकी आंटी, जो भी हो गया, इन सारे लोगों को पता है कि धरती वन और धरती टू पर क्या हो रहा है। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से सुनना, ये मेरी थियरी है, मुझे पता नहीं कितना सच हो सकता है ये, बट मेरी थियरी ये है कि ये Atiye और Atiye से जुड़ी जितनी भी औरतें हैं ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी टाइम पर इस ऑर्गेनाइजेशन का एक हिस्सा थी। लेकिन जब इन औरतों को पता चला कि ये ऑर्गेनाइजेशन ऐसे ऐसे काम कर रही है, जैसे धरती टू पर औरतों को बच्चे ही ना पैदा करने दे, मे बी इन लोगों ने ऑर्गेनाइजेशन छोड़ दिया। अब मैं यहाँ पर Atiye की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बहुत पीछे जा रहा हूँ टाइम पे, यानी कि Atiye के पिता के पिता यानी कि उनकी नानी तक मैं जा रहा हूँ कि शायद से उस टाइम से इन लोगों ने उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ दिया और एक एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन शायद से बना ली, जिनका काम ये था कि ऑर्गेनाइजेशन, एक्चुअल ऑर्गेनाइजेशन अगर कुछ गलत काम करे तो ये लोग कुछ करके उसे रोके। और इसका कोई और दूसरा सेंस नहीं बनता कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन ही दोनों धरती पर है और कैसे Atiye ही और उनसे जुड़ी औरतें ही एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जा सकती हैं। इसका यही एक पॉसिबल एक्सप्लेनेशन लग रहा है। आपको क्या लगता है कि क्या मेरी थियरी सही हो सकती है? आपकी भी कोई थियरी है तो प्लीज कमेंट में जरूर शेयर करें। अब सीजन के एंड में आते हैं जहां पर हम ओजान को Atiye के बच्चे को लेकर भागते हुए देखते हैं।
ओजान ऐसा क्यों करता है? अब यहाँ पर एक चीजें क्लियर कर लेते हैं। धरती वन पर यानी कि डायमेंशन वन के धरती वन पर ओजान जिंदा है, लेकिन धरती टू यानी कि डायमेंशन टू के धरती टू पर ओजान जिंदा नहीं है, क्योंकि ओजान मारा गया है। बताया ये गया है कि ओजान के पिता ने उनको मारा है, बट मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे ऐसा लगता है कि ऑर्गेनाइजेशन ने ओजान को मारा था। सो, मेरी थियरी ये है कि धरती वन के जो ओजान है वो किसी एक्स वाई जेड तरीके से, जो कि अगेन प्लॉट होल्स की वजह से सीरीज ने नहीं बताया, ट्रैवल करके धरती टू पर जाते हैं डायमेंशन टू में, और वहां पर Atiye के बच्चे को उठाते हैं और फिर से धरती वन पर आ जाते हैं। अब यहाँ पर मैं पॉसिबली कह रहा हूँ कि धरती वन पर आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। मुझे ऐसा लगता है कि धरती वन नहीं हो सकती, क्योंकि अगर धरती वन पे गए होते ही है तो धरती वन पे हम देखते हैं कि कैसे जब Atiye पीछा करते करते ओजान के पीछे जाती हैं तो वहां पर वो ये देखती हैं कि उनकी ही लाश को दफनाया जा रहा है। अब बहुत लोगों की ये थियरी होगी कि Atiye जब धरती वन से धरती टू पर गई तो धरती वन के लोगों को ये लगा होगा कि Atiye अब तो वापस आए नहीं है, काफ़ी टाइम हो गया, तो शायद से you know उनका अंतिम संस्कार कर रहे हैं। बट यहाँ पर हम क्लियरली एक लाश भी देखते हैं, विच ऑब्वियसली Atiye का ही हो सकता है, क्योंकि Atiye के फोटोज़ वगैरह होते हैं। सो बेसिकली मीन्स कि ये डायमेंशन धरती वन नहीं हो सकती। इसका एक और पॉसिबल कंफर्म रीज़न ये है कि धरती वन पर Atiye की बहन यानी कि कांसू मर चुकी थी, बट इस सीन में हम कांसू को या फिर एलिफ भी या जो भी वो लड़की है उसको हम क्लियरली जिंदा देखते हैं, लेकिन धरती वन पर हम जानते हैं कि कांसू तो मर चुकी है। सो इट्स हंड्रेड परसेंट श्योर कि ये धरती वन नहीं है, ये धरती टू भी नहीं हो सकती, क्योंकि अगेन Atiye मरी पड़ी हुई हैं, which basically comes to our main important topic कि ये धरती वन नहीं है, धरती टू नहीं है, दिस इज डेफिनेटली धरती थ्री। इसका और भी कोई मुझे पॉसिबल एक्सप्लेनेशन नहीं लगा। अगर आपके पास में है कोई एक्सप्लेनेशन तो कमेंट में जरूर बताइए। और इस चीज को हम थोड़ा सा ट्विस्ट भी कर सकते हैं, ये भी कह सकते हैं कि जब ओजान Atiye की बच्ची को लेके भागता है तो मे बी शायद से वो धरती वन पर चला जाता है और ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करने लगता है और ऑर्गेनाइजेशन से बात करता है, क्योंकि उनके बगैर ओजान धरती टू पे जा नहीं सकता था। और मे बी वाइल चेसिंग Atiye गलती से धरती वन पर जाने की बजाय धरती थ्री पे चली गई, जहां पर Atiye मर चुकी हैं और कांसू जिंदा हैं। This is another slight possibility. अब ये तो उन सारे सवालों का जवाब है जो कि आ, मैंने गेस किया और शायद से कहीं ना कहीं ये सच हो सकते हैं। अब आपके दिमाग में और भी बहुत सारे सवाल होंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे दिमाग में भी है, वो ये कि Atiye की माँ जो कि धरती टू पर होती हैं, जो कि बेसिकली उनकी माँ नहीं होती हैं, वो Atiye का इंतज़ार कैसे कर रही होती हैं? हाउ डिड she know कि Atiye आने वाली हैं, जबकि वो उनकी माँ ही नहीं होती हैं यार। ये सीरीज ने बताया नहीं, बिल्कुल भी क्लियर नहीं किया। अब हम बाकी लोगों का समझ सकते हैं कि Atiye की नानी, Atiye की आंटी, क्योंकि basically these were like you know organisation के कैरेक्टर्स, इनको पता था कि एक धरती पे क्या हो रहा है। जस्ट लाइक ऑर्गेनाइजेशन ने uh, सरदार uh, सरदार को धरती वन पर हर एक चीज़ बताते थे, और धरती टू पर भी सरदार को ऑर्गेनाइजेशन ने बताया कि देखो ऐसा ऐसा है, ये लड़की आएगी। तो ऑर्गेनाइजेशन एक लिंक था जो कि सरदार को हर एक इन्फॉर्मेशन दे रही थी। बट यहाँ पर Atiye की माँ को कैसे पता चला कि Atiye आने वाली है, इसका कोई पॉसिबल एक्सप्लेनेशन नहीं बताया गया। अगर आपके दिमाग में कोई है एक्सप्लेनेशन तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। सो ओवरऑल अगर मैं एक समराइज थियरी बताऊं तो सीजन वन में हमने देखा कि Atiye एक लाइन ऑफ फैमिली से है जिनके अंदर कुछ पावर्स हैं, ऐसी पावर्स है जो कि गोबिगल टेम्पल से होते हुए एक दरवाज़ा खुलता है जिससे कि वो एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जा सकते हैं, और वो सिर्फ ये औरतें जा सकती हैं जो कि बेसिकली कहीं ना कहीं शायद से ऑर्गेनाइजेशन से लिंक हो सकती हैं। ये क्रॉस ओवर कर सकती हैं, अलग अलग डायमेंशंस में जा सकती हैं, और उस डायमेंशन में जाके मेरे ख्याल से उस धरती के जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह है सब सॉल्व करना, या ऑर्गेनाइजेशन अगर किसी धरती पर कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है तो उसको सॉल्व करना इन औरतों का बेसिकली काम है। और ये काम करते वक्त ढेर सारे कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स मेन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पीछे नहीं हटने वाला, वो रुकने नहीं वाला, वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ करेगा। जैसे कि सीजन वन में सरदार थे और सीजन टू में हम क्लियरली देखते हैं कि अब ऑर्गेनाइजेशन के लिए ओजान काम कर रहे हैं। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि मैंने आपके सीजन वन और सीजन टू के सारे आ, सवालों के जवाब क्लियर कर दिए हैं। और अगर फिर भी आपको लगता है कि कोई सवाल है आपके जहन में तो प्लीज़ जल्द से जल्द मुझे कमेंट में पूछ लीजिए, मैं हो सके तो उसका जवाब दूंगा। और अगर आपको लगता है कि आपकी खुद की एक थियरी है, खुद के कोई एक्सप्लेनेशन है, तो प्लीज़ कमेंट में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अंटिल देन अगर आपको हमारे ऐसे एंडिंग एक्सप्लेनेशन वीडियोस पसंद आते हैं, और अगर आते हैं तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि बड़ी मेहनत लगती है। You know बैठे बैठे ऐसा लग रहा है कि मेरी पूरी बॉडी सुन्न पड़ गई है। सो प्लीज़ अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपको हेल्प करती है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। स्टे होम, स्टे सेफ।